Hello student, good morning. इस वीडियो में हम समुद्रों का जो क्षेत्रीयकरण है या ZONATION OF SEAS है वो देखेंगे। जो मरीन एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट है उसमें जो जोनेशन स्तरीकरण होता है या क्षेत्रीयकरण होता है उसको देखेंगे। जो समुद्री वातावरण है हालांकि विशाल और इकसार होता है, लेकिन इसमें अनेक क्षेत्र स्पष्ट होते हैं और समेकित रूप से समुद्र को मुख्य रूप से हम दो भागों में बांटते हैं। पहला बेला पर्वतीय या पेल्जिक रीजन और दूसरा नितलस्थ या बेंथिक क्षेत्र। तो हम जो समुद्री क्षेत्र है उसको पेल्जिक जोन और बेंथिक जोन में बांटते हैं। ये जो पेल्जिक जोन है इसके अंतर्गत हम समुद्र की जो संपूर्ण जल राशि है जो दिखाई देती है उसका हम अध्ययन करते हैं। क्षैतिज रूप में देखने पर यह क्षेत्र पुनः दो भागों में बांटा जा सकता है, जो कि नेरेटिक और महासागरीय या ओशन ओशनिक क्षेत्र कहते हैं। जो हेडगे पाथ था उसके अनुसार हम जो समुद्रों का क्षेत्रीयकरण है उसकी बात कर रहे हैं। हेड हेडगे पाथ ने उन्नीस सौ सत्तावन में समुद्री आवास को मुख्य रूप से दो क्षेत्रों में वर्गीकृत किया। पहला बेला पर्वतीय क्षेत्र या पेल्जिक क्षेत्र, दूसरा निथलस्थ क्षेत्र। जो बेला पर्वतीय या पेल्जिक क्षेत्र है इसको अगेन हम दो भागों में बांट सकते हैं, नेरेटिक पार्ट रीजन और दूसरा ओशनिक रीजन। जो नितलस्थ या बेंथिक भाग है ये क्षेत्र तट से प्रारंभ होकर समुद्र के तल तक चला जाता है। तो एक तरह से तो हम ऊपर का हिस्सा देखा और ये नीचे का। तो जो बेला ये नितलस्थ क्षेत्र है ये क्षेत्र क्या है, समुद्र के तट से प्रारंभ होकर होकर समुद्र की जो गहराई है, तल है, वहां तक जाता है। इससे भी हम पुनः दो भागों में बांटते हैं, एक तो बेला बेलांचली या लिटोरल क्षेत्र, लिटोरल जोन, और दूसरा डीप सी या गहरा समुद्री क्षेत्र। समुद्री आवास के जो सभी क्षेत्र हैं उनको समझने के लिए आप लोग इसमें जो ये फिगर दिया है उसको एक बार ढंग से गौर से देखिए, आराम से देखिए, पॉज करके वीडियो इसको समझिए कि कौन कौन सा रीजन है। ये समुद्र है, आप उसकी ऊपर सतह देख रहे हो, नेरेटिक क्षेत्र देख रहे हो, महासागरीय क्षेत्र, ओशनिक क्षेत्र देख रहे हो, है ना। तो ये जो पेल्जिक रीजन जोन है या बेला पर्वतीय क्षेत्र है, ये समुद्री तट का क्षेत्र है जो कि पानी में डूबा हुआ होता है और जो जल के सतत संपर्क में रहता है। इसी को हम नेरेटिक जोन कहते हैं। ठीक है, ज़्यादा गहरा नहीं होता ये ये थोड़ा ढलान वाला क्षेत्र होता है जो कि जो कॉन्टिनेंटल सेल्फ होती हैं उनके द्वारा निर्मित होता है या कॉन्टिनेंटल सेल्फ को निर्मित करता है। तथा जो जल है वो नेरा जो जल है वो ने, नेरेटिक जोन बनाता है। महाद्वीपीय सेल्फ जल में गहराई तक जाने पर एकदम सीधा ढलान बनाते हैं, जो महाद्वीपीय ढलान या कॉन्टिनेंटल स्लोप कहलाता है और कॉन्टिनेंटल स्लोप के नाम से इसको जानते हैं। ये जो नेरेटिक रीजन होते हैं, नेरेटिक जो क्षेत्र होते हैं, ये टेरेस्ट्रियल इकोलॉजिकल या एनवायरमेंटल जो फैक्टर्स होते हैं उनसे बहुत प्रभावित होते हैं। तो जो नेरेटिक जोन है ये स्थलीय वातावरणीय जो कारक हैं उनसे अधिक प्रभावित होते हैं। समुद्र के किनारे से लेकर 240 मीटर तक की चौड़ाई और 200 मीटर की जो गहराई का क्षेत्र है उसको हम नेरा नेरे नेरिटांचली या फिर नेरेटिक जोन कहते हैं। इस क्षेत्र को पुनः हम तीन उपक्षेत्रों में विभाजित कर सकते हैं। ठीक है, जो नेरेटिक क्षेत्र है उसको हम पुनः तीन क्षेत्रों में विभाजित कर सकते हैं। पहला सुप सुप्राटाइडल जोन। कौन सा जोन? सुप्राटाइडल, ज्वारोपरि उपक्षेत्र। दूसरा अंतराज्वारीय उपक्षेत्र, इंटरटाइडल सब जोन, और तीसरा उपज्वारीय उपक्षेत्र या सब टाइडल सब जोन। तो जो नेरेटिक जोन है उसको वो कहाँ है? आपके समुद्र के तट के पास में है, जो ढलान नीचे की तरफ समुद्र की जाती है उनमें है। 250 मीटर समुद्र के अंदर तक और 200 मीटर समुद्र के नीचे तक का जो रीजन है उसको ही हम नेरेटिक जोन कहते हैं। और इस नेरेटिक जोन में आ, को पुनः हम तीन उपक्षेत्रों में बांटते हैं, जिसमें पहला सुप्राटाइडल सब जोन या ज्वारोपरि उपक्षेत्र और दूसरा इंटरटाइडल सब जोन या अंतराज्वारीय उपक्षेत्र होता है। तीसरा उपज्वारीय उपक्षेत्र या सब टाइडल सब जोन होता है। इसके बाद जो पेल्जिक जोन का दूसरा भाग है जिसको हम ओशिनिक जोन या महासागरीय क्षेत्र कहते हैं। ये महासागरीय शेल्फ के आगे खुले हुए समुद्र का वह क्षेत्र होता है जहाँ जिसको हम महासागरीय क्षेत्र के नाम जानते हैं, इसमें गहराई और सूर्य किरणों के जो भेदन क्षमता है उसके आधार पर यदि अनुदैर्ध्य स्तर के अंतर्गत इसे हम देखें तो पुनः इसे तीन उपविभागों में विभाजित कर सकते हैं, जिसको यूफोटिक, डिस्फोटिक और एफोटिक क्षेत्र कहते हैं, या क्रमशः सुप्रकाशित, दुष्प्रकाशित और अप्रकाशित क्षेत्र कहा जाता है। तो जो 80 मीटर तक का क्षेत्र है जल सतह से, वो आपका सुप्रकाशित या यूफोटिक जोन कहलाता है, और 80 से 200 मीटर की गहराई वाला है वो डिस्फोटिक जोन या दुष्प्रकाशित क्षेत्र कहलाता है, जहां पर प्रकाश विसरण की क्रिया के द्वारा पहुंचता है। और 200 मीटर से जो गहरा क्षेत्र है वो आपका एफोटिक जोन कहलाएगा, और यहाँ पर एकदम से अंधकार रहता है, और अंधकार के आधिक्य के अनुसार इस अप्रकाशित क्षेत्र को भी हम चाहें तो पुनः दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो बेथाइल जोन और दूसरा एवेसाइल जोन। जो वेथाइल जोन या अगाध सागरीय क्षेत्र है वो 200 मीटर से 2000 मीटर तक की गहराई का क्षेत्र होता है, और जो 2000 से 7500 मीटर तक की गहराई का क्षेत्र होता है उसको वितलीय क्षेत्र या एवाइशल जोन कहते हैं। तो इस तरह से ये जो सुविलांची क्षेत्र है या ये you littoral zone है, उसको भी वैज्ञानिकों ने अलग अलग क्षेत्रों में बांटा है, लेकिन अपन उतना डिटेल में नहीं जाते हैं, इतना जो आपने देखा है ये सफिशियंट है। तो इस तरह से हम जो समुद्र हैं उनका क्षेत्रीयकरण या ZONATION करते हैं। Thank you.